आज कलके समय की unhealthy lifestyle और गलत खान पान ये सारी चीज़ें जो होती है दोस्तों वो बढ़ावा देती है cholesterol को cholesterol जो होती है वो हमारे बोडी में कई तरह की समस्यां को जर्म देती है इससे हार्ड संब्दी बीमारियों का खत्रा बहुत जादा बढ़ जाता है लेकिन अगर हम अपनी lifestyle में कुछ बदलाव करें खाने पीने में कुछ बदलाव करें और कुछ घरेली उपाय कर ले तो इस समस लेसन आपको बता है हमारी digestion system को मजबूत बनाता है अगर खाली लेसन कहते हैं तो हमारा digestion power है वह बहुत ही मजबूत होता है यहाँ पर लेस्टुन का इस्थिमार हम दो तरीके से करेंगे, दोनों तरीके मैं आपके साफ शेयर करूंगे, पहला तरीका तो यह हैं कि आप लेसुन को छील कर लख oyn zarate, दूसरा तरीका यह है दोस्तों कि लेस्टुन को आप छिल के समेथ, इस तरह से कल्यों को अलग अलग कर लीजिए और छिलके समेश्ट ही इनको चबा चबा कर खाईए पूरे दिन में एक बार आपको दो से तीन कल्या लेसुन की खानी है लेकिन छिलके समेश्ट की छिलकों में भी एंटि ऑक्सिडेंट की माता भरपूर पाई चाती है और यह हम हमारे शरीर से डिटॉक्सिफाई होके बाहर आने लगता है तो एक तो आपको यूज करना है चिल के समय दी यूज करना है बिना चिले आप इनको पानी पी सकते हैं जो हमारे दूसरा तरीका है वो चिले हुए लेसुन के साथ है चिला हुआ ले लेंगे और उसके बासे हमें एक गिलास पानी डालेंगे या फिर एक बड़ा कपा पानी ले सकते हैं और लेसुन की कलियों को या तो आप पूट लीजी या फिर एक क्रशर से इस तरह से क्रश कर लीजी तो यहां पर मैंने पानी में पांच लेसुन की कलियों को क्रश करके डाल दिया है पानी को हम गैस और सिम प्लेम पर इस पानी को आप चार से पांच मिनिट पका लिए फिर यह जो लेसुन के वोशक तत्व हैं जो न्यूट्रियंट्स है वो इस पानी में आ जाएंगे और यह हमारी लेसुन की चाय बन कर तयार होगी इसको लेना कैसे ही यह भी मैं आपके साथ शेयर करूंग लेसुन की चाय करना है इसमें जो होता है वह कोलेस्टार को सवावी प्रूप से काम करेंके श्के अलावा यह हमारे डाइजेशन और बीपी को भी कंड्रोल करने में बहुत व्यादर होता है अगर आप तो BP की समस्या है तो ये भी एक घरेलू रेमेडी ब्लड पेशर के लिए भी है कि आप BP में लेसुन की चाय का सेवन करिए या फिर दो कच्छी लेसुन का सेवन आप सुबह खाली पेट कर सकते हैं उसके उपर से आप पानी पी सकते हैं तो BP की ये रेमेडी में मैं मैं अपने चैनल पर शेयर करी हुए है कि अलग अलग तरीकों से आप लेसुन का सेवन कैसे करें वह भी मैंने अपने वीडियो में पताया हुआ है दोस्तों अब बढ़ते हैं हमारी दूसरे रेमेडी की तरफ हमें इस रेमेडी में सेवन करना होगा अक्रोड का यानि की व बहुं सारे कोशक तत्रों की जरूरत होती है और इनने से होता है ओमेगा-3 fatty acid सबसे में होता है और यह ओमेगा-3 fatty acid पाया जाता है अग्रोड में वैसे तो मोश्री जो लोग नॉन वेस्टेरियन होते हैं वो फिश खाते हैं तो यह चीज उनकी पूरी हो जाती है पर जब लोगों को इसकी पूर्ति करने होती है तो वो अप्रोड का सेवन करते हैं और जिससे हमारे हार्ड का जो है वो सहीर है इसमें जो अमेगा-3 fatty acid है वो हमारे बोड़ी से कोलेस्ट्रॉल को भी निकालने में बहुत अच्छे तरीके सेवन करता है डेली आपको 3-4 अप्रोड क स्किन में बहुत अच्छा सा नखाराने लगता है आप बढ़ते हैं अपनी नेक्स रेमेडी तरफ नेक्स रेमेडी जो है दोस्तों वह अलसी के साथ ये जो अलसी के बीच होते हैं या पिर जिनको फ्लैक्स सेट्स बोलते हैं यह हमारे ।क के लिए बहुत ज़्यादा फायदे मंद होता है इसके अंदर लिनोलेनिक एसीड और ओमेगा-3 फैटी एसीड पाया जाता है यह हमारे LDL सेवन करते हैं इसे आप रोस्ट करके खा सकते हैं अगर आप लड़ु बना कर भी खा सकते हैं या फिर आप इसे जो है पीस कर भी यूज अच्छी बात है तो बहुत इसके साथ एक गिलास दूद लेना है दोस्तों और बस इसको चबा-चबा कर खाना है उपर से आपको दूद पे लेना है फिर आप देखेंगे कि कुछी दिनों में आपको अपने कोलिस्टाल लेवल में बहुत अच्छे से इसका रेजर्ट मिलना शुरू हो जाएगा अगर आपका वेट लॉस नहीं हो रहा है तो आपका वेट लॉस भी होना शुरू हो जाएगा जो अलसी होती है उसे हम रोच करके भी खाएं तो भी इतना ही फायदा देती है अगर हम इसे कच्छा खा सकते हैं या फेस का पाउडर बना कर खा सकते हैं तो भी यह बहुत दूद की जगह आप गरम पानी का भी यूज कर सकते हैं यह मेंडेंटरी नहीं है कि आपको दूद ही ले रहे हैं तो ध्यान रखिएगा कि डबल टोंग जो होता है पूरी तरह से क्रीम निकला हुआ दूद होता है वही दूद यूज करना है क्योंकि यहां पर हम कोलेस्ट लेवल को कम करने में अलसी बहुत अच्छे तरीके से वर्क करता है इसके बाद से बढ़ते हैं दोस्तों हमारी नेक्ट रेमेडी के तरफ नेक्ट जो है वह है ओर्स आपने सेवन किया होगा अभी तक मसाला और्स का पर मैं आपको प्रिफद करोंगी कि मार्कित में जो प् मिक्स कर सकते हैं और में बीटा ग्लुकॉन नाम का जो गाढ़ा चिपचिपतक वह होता है वह हमारे आतों की सफाई करता है साथी कब्ज की समस्या को दूर करता है इसकी वजह से बोड़ी में जो बुरे कोलेस्ट्रॉल होते हैं वह एब्सॉर्ब नहीं होते और हमारी करते हैं और भाज एक सर्वाष्य को स्कुर्व सेवन जाता है तो आपको बहुत सारी है डीजीस से पाइदा मिलता है वीप के पेशेंट है नहीं है तो आराम से अपय और मोर्वों स्चीलिय और को जैसे चाहें वैसे आप इस्तिवाल करें और में कीचणी बना कर थाई जा सकता है बहुत अच्छे तरीके से ओड जो है मारी बॉडी पर इपिंद देता है तो दोस्तों कोलिस्ट्रॉल के लिए आप सेवन करिए तो दोस्तों आज की मेरी रेमिडी आपको कैसी लगी जरूर बताईएगा इससे पहले भी में कोलिस्ट्रॉल को कम करने का इस बहुत पसंद किया है आई ओप यह वीडियो भी आपको बहुत पसंद आएगा यह वीडियो हेलफूल वह बेनिफिशल हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करिएगा फिर मिलते हूं मेरे नए वीडियो में तब तक के लिए गुन बाई थैंक्यू